चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 8 को सॉल्व करते हैं। What must be subtracted from the polynomial f of x is equal to x की power 4 plus two x cube minus thirteen x square minus twelve x plus twenty one so that the resulting polynomial is exactly divisible by x square minus four x plus three. तो देखिए इसे भी सॉल्व करते हैं। हमको गिवन पॉलिनोमियल एफ ऑफ एक्स, ठीक है, इस पॉलिनोमियल को हमको x square minus four x plus three से डिवाइड करना है, मतलब ये हो गई हमारे लिए जी ऑफ एक्स। इससे हम अगर इसको डिवाइड करते हैं तो अभी रिमाइंडर आएगा, ठीक है। हमको वो कंडीशन बताना है या वो पॉलिनोमियल बताना है कि जो कि मैं एफ ऑफ एक्स में सब्ट्रैक्ट करूं तो जी ऑफ एक्स से वो कम्प्लीटली डिवाइड हो जाए। अभी हमने क्वेश्चन नंबर 7 में इसका पूरा कॉन्सेप्ट को समझा है। एक्चुअल में हमको हमेशा अगर इस टाइप की प्रॉब्लम्स आती हैं तो जो हमारा डिविडेंड होता है उसमें से, उसमें से रिमाइंडर को सब्ट्रैक्ट ही करना होता है। प्रीवियस क्वेश्चन में जबकि हमसे क्वेश्चन नंबर 7 में बोला गया था कि हमको क्या ऐड करें, तो जो रिमाइंडर आया था इसीलिए हमने रिमाइंडर का साइन चेंज करके एफ ऑफ एक्स से इसको सब्ट्रैक्ट किया था, ठीक है। तो बेसिकली हमको रिमाइंडर को एफ ऑफ एक्स से सब्ट्रैक्ट ही करना होता है। अगर आपको ऐड बोला गया है तो आप रिमाइंडर के साइन चेंज करके ऐड कर दीजिए, ठीक है। तो चलिए इसको भी सॉल्व करते हैं। हमको एफ ऑफ एक्स जो गिवन है पॉलिनोमियल है वो है एक्स की power 4 plus two x cube minus thirteen x square minus twelve x plus twenty one, ठीक है। इसको हमें डिवाइड करना है x square minus four x plus three से, ठीक। डिवाइड करते हैं तो डिवाइड करने के लिए एक्स स्क्वायर बनाना है, तो हमने एक्स स्क्वायर का मल्टीप्लिकेशन किया तो ये हो गया एक्स स्क्वायर, सॉरी एक्स की power 4, x square into minus four x, तो ये हो जाएगा माइनस का four x cube, x square plus three into कर रहे हैं तो प्लस का three x square, right. Sign change किया, ये दोनों टर्म्स कैंसिल, ये प्लस का टू एक्स क्यूब है, ये प्लस का फोर एक्स क्यूब है, तो ऐड होके हो गया सिक्स एक्स क्यूब। ये भी नेगेटिव या नेगेटिव दोनों आपस में ऐड हुआ तो माइनस का सिक्सटीन एक्स स्क्वायर, बाकी टर्म्स हमने एज इट इज़ लिख लिया, राइट। अब हमको चाहिए सिक्स एक्स क्यूब, हमारे पास एक्स स्क्वायर, तो पहले तो ले लिए प्लस का सिक्स साथ साथ एक्स, तो six x square into x मिलकर हो जाएगा six x cube, okay. Six x का मल्टीप्लिकेशन माइनस का फोर एक्स के साथ भी हुआ तो minus plus minus six four ज़ा twenty four x square, six x का मल्टीप्लिकेशन थ्री के साथ हुआ तो सिक्स थ्री ज़ा एटीन एक्स, साइन चेंज किए, ये दोनों टर्म्स कैंसिल, प्लस का ट्वेंटी फोर एक्स स्क्वायर है, यहाँ पर माइनस का सिक्सटीन एक्स स्क्वायर है तो सेपरेट होके ये बचा एट एक्स स्क्वायर, ये दोनों ऐड हो जाएंगे, साइन माइनस का आएगा eighteen plus two twenty plus nine thirty thirty x plus of twenty one, right. अब हमको एक्स स्क्वायर चाहिए, एट एक्स स्क्वायर, जबकि है हमारे पास एक्स स्क्वायर, तो सिंपल हम यहाँ पर एट का मल्टीप्लिकेशन कर देते हैं। तो एट का मल्टीप्लिकेशन किया तो ये हो गया एट एक्स स्क्वायर, एट का मल्टीप्लिकेशन माइनस फोर के साथ हुआ तो माइनस एट फोर जा थर्टी टू एक्स, एट का मल्टीप्लिकेशन थ्री के साथ हुआ तो एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, साइन चेंज किया, ये दोनों टर्म्स कैंसिल, राइट, ये दोनों ऐड हो जाएंगे, प्लस का थर्टी टू है माइनस का थर्टी तो बचेगा टू एक्स, ये माइनस का ट्वेंटी फोर है प्लस का ट्वेंटी वन है तो बचेगा माइनस का थ्री। तो जो रिमाइंडर हमारे पास आता है उसी को हमको एफ ऑफ एक्स से सब्ट्रैक्ट करना होता है। अभी हमने बिल्कुल अच्छे से समझा है इसको, ठीक है। तो फाइनली हम कंक्लूजन इसका दे देंगे क्योंकि हमको इतना ही जो रिमाइंडर आया है वही एफ ऑफ एक्स से सब्ट्रैक्ट करना है। तो we must we must subtract two x minus three in order to order to get the resulting polynomial polynomial exactly exactly divisible by divisible by g of x. G of x क्या है हमारे पास, x square minus four x plus of three. Okay, clear question, note कर लीजिए। बस आपको ध्यान ये रखना है कि आपको सब्ट्रैक्ट बोला है तो एक्चुअल में जो प्रोसेस हमको फॉलो करना होती है वही हो रही है। अगर आपसे बोला है कि क्या ऐड करें तो इस रिमाइंडर का जो साइन है वो चेंज कर दीजिएगा। ओके, जैसे हमने क्वेश्चन नंबर सेवन में किया था, राइट। Thanks for watching.